मेरा नाम डॉक्टर दीपक क्याइगर है आज मैं आपको बताने वाला हूँ OCD के बारे में मतलब जो बार-बार लोगों को विचार आते हैं और जिससे परेशानिय उनको होती है तो वो जो बिमारी है इसके बारे में इसको obsessive-compulsive disorder ऐसा बोलते हैं, Obsessive-compulsive disorder मतलब बार-बार विचार आना, बार-बार और कृति करना उसकी बिमारी है, उसका मरीच है तो इनको बार बार विचार आते हैं तो बार बार विचार आएंगे या बार बार ऐसा इंपल्स आएंगा या बार बार इमेज आएंगे इंपल्स मतलब ऐसा आवेग आएंगा या उत्ते जनाएंगे या बार-बार विचार आएंगा या बार-बार ऐसी इमेज मतलब चित्र सामने आजाएंगा और उनको बार-बार-बार-बार मालूम है उसमें मतलब नहीं नहीं रसकते हैं जीन ह嘛 हम जाएगा गांसरा वैसे दर्शाला को स्टोन हुआ कि विचार भार बार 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 प्राभर कर्म जीवन के नहीं होना है कि प्रोड्राप्लेम जीवन में कि आपको लगता है कि आपका बच्चा एन्लयों आरे एट तो फिर वो obsession में नहीं किना जाए तीसरा जो है वो है कि कोई जो दूसरे विचार या impulse या images उसका इस्तेमाल किया जाता है पहले विचारों को cancel करने के लिए दूसरा निकल जाएं मतलब ऐसा ये नय नय विचार चाल हो जाते हैं और चौथा वह है कि उसकि अपस अपसечение वो खुद नहीं की कर रहा है मतलब उसको यह लगना जाए मेरी विचार यह बावर से कोई नहीं कर रहा कंट्रोलू अंदर नहीं डाल रहे हैं यह मेरे कि मुस्कॉमन जब होती सामान्य रूप से जो दिखाए जाता है वह कंटेमिनेशन का मतलब गंदग ही है ऐसे विचार बार बार आना यह लोग यूजली जो बार बार विचार आते हैं बार बार उसके उपर खुरती करते हैं लोग डॉक्टर के वास में जल्दी आते नहीं है यह क्या होदा है कि यह बहुत साफ सुद्रा इंसान है बहुत ही परफेक्शनिस्टिक है बहुत क्लिनलीनिस जाना है ऐसा करके उसके के उपर मतलब ख्याल नहीं दिया जाता आरह जन्रल पॉपिलेशन से लोग और वह पॉपिलेशन में कम सव में से दस लोकों को במारी की इपे शुरुमारी साल की उम्र में पहुते है ऐसा को नुट इसको नों पड़ा है कि पाई है कि यरीक मालूम पड़ा कि दीजेंता इस को बाइन विचार में átको बचार घंद हो गया ने देरा उसको वह वीचारों को रोकने के लिए तो přेया लेता है got a common जो बता है वे गंदगी для 2 ब्सक्राइब और क्थ 2 बार दना बार बार पर दो 20 करो अलों के लोगों का पर अत्यार कभी-कभी ऐसा होता है कि सेकड़ो लिटर पानी का नाश वो करता है क्योंकि बार-बार कपड़े होना बार-बार स्नाम करना उसमें बहुत सारा पानी चले जाता है और बाके लोगों को तकलिप खुद को तकलिप और उसको मालूम रहता है कि मेरे विचार है मगर मेरे विचार मेरे से रोक नहीं जा रहे हैं तो इस तरह का यह Obsessive Composite Disorder है यह बहुत बड़ी बीमारी मतलब यह बहुत बड़ा इसका वीडियो हो सकता है मगर मैंने उसको नहीं को पार्ट में उसका विभाजन क्या हुआ है तो यह पार्ट वन हुआ इसके बाद में आएंगे वह बहुत जरूर देखो ताब कि इसके बारे में आपको और जानकरीओ हो जाएंगी कितने अलग तरह की विचार आते हैं कितने अलग तरह की कृतिव आदमी करता है कंपल्शन वह भी मैं आपको अगले वीडियो में बता दूँगा उसका इलाज का बता दूँगा आपके संपर्ग में काफी ऐसे लोग होंगे कि जो बहुत क्लिनलीनेस एक्सेश् क्लिनलीनेस उनको है परफेक्शनिजम है उनको तो समझाना कि कुछना कुछ है क्या तो उनको रेफर करना जरूरी वीडियो पास करो शेयर करो आपको अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब कर हमारी चैनल को और उसे पास में जो घंटे आती उसको आप क्लिक करो ताकि कि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले देखने के लिए मिल जाएंगे आपके वाट्सैप के ऊपर फेस्बूप फेस्बूप के ग्रूप के वीडियो शेयर कीजेगा हमारा के मकसद है वह है मेंटल हेल्फ पर एवरीवन सब के लिए मानसिक स्वास्त है और वेसन मुक्त भार कि जो हमारा मिशन है कि इस मेंटल हेल्फ फॉर एवरीवन एडिक्शन फ्री इंडिया थैंक यू वेरी मुच